हेलो फ्रेंड्स, वेलकम माई यूट्यूब चैनल, एक्जाम फोर यू, सो गाइज, आज की इस वीडियो में देखने वाले हैं, जो आपका SSC MTS का एक्जाम होने वाला है, उननिस माई 2023 का फर्स सिप्ट का, जितने भी कोश्चन इस वीडियो में पूछे गए हैं, मैं आपसे इसी वीडियो में डिसकस करूगी, वीडियो को स्टार्ट करने से पहले, हम आपको 100% गारांटी देते हैं कि, SSC MTS एक्जाम में यहां से पर्स जरूर पूछे जाएंगे, तो वीडियो को एंड तक जरूर देखा करें, सबी सवालों के जवाब आपको इसी वीडियो में मिलेंगे, पेपर बिल्कूल आसान आया हुआ था, फसिप्त का, अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सबस्क्राइब नहीं किया है, तो आप पलपल की अपडेट पाने के लिए एक्जाम फोर यू चैनल को सबस्क्राइब कर लीजिए, तो स्टार्ट कर लेते हैं आज की, SSC MTS की 19 मही की फसिप्त का एक्जाम, एनलाइसिस देख लेते हैं एक बार, पंडित विर्जू महाराज को 1986 में कौन सा पुरुसकार मिला था, ये मिला था आपका पदन, पदम भूशन, 1986 में, नेक्ष्ट देख लेते हैं, विक्रम जेट, द्वारा निम लिखित में से, कौन सी पुश्तक लिखी गई है, ये आपका काफी इंपोटेंट कोश्चन है, इसको ध्यान से देखते वे चलेंगे, ए शूटेबल बॉई, ये सत्र तारिक की सिफ्ट में भी पूछा गया था, सत्र में की सिफ्ट में, निम लिखित में से, गण गोड तोहर किस राज्ज में मनाय जाता है, ये मनाय जाता है आपका राजिस्थान, राजिस्थान is the correct answer, 1951 में भूदान आंदोलन या भूमे उपहर आंदोलन किस ने सुरू किया था, बिनोवा भावे ने अप्रेल 1950 में की थी बूनाद भूदान, ये भूदान है, आंदोलन कि शुरूआत तेलांगना के पोचम पाली से शुरू हुई थी, ये आपका दो कोश्टन बन गए इसमें, तो आप कोश्टन को ध्यान से पढ़ते हैं चलेंगे, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी आप लाइक करें, शेयर करें और एक्जाम फोर्यू चैनल को सब्सक्राइब जरू कर ले, आपको हर एक exam का analysis हर एक exam की cut off और daily की current affair आपको exam for the channel पर ही मिलेगी हमारा telegram group भी है और whatsapp group भी हम उसका link आपको वीडियो के end में जरूर देंगे तब जल्दी से जल्दी जाकर join जरूर कर लिजेगा जिससे आपको हर एक वीडियो का analysis हर एक परकार की update आपको मिलती रहे तो next देख लेते क्या बन रहा है बिर्जू पंडित बिर्जू महाराज किस नजत्ते से सम्बंदित थे यह थे आपके कथक से नेक्स्ट अंतराष्ट्य बास्केट बॉल फांडेशन यह था आपका Federation of International Basketball Association इसकी फुल फोर में पूर सकते हैं आपकी F.I.B.A. के नियमों और विनमयों के अनुसार बास्केट बॉल में पढ़ती एक दस मिनट के चार क्वार्टर होते हैं तो कुल समय कितरी मिनट का होता है चारीस मिनट का यह आपका important question है इस पोर्ट से सम्बंदित थे पूछा गया है next देख लेते हैं 1528 में चंदेली का यूद किनके बीच हुआ था यह वह था आपके मुगल शाशक बाबर एवं राजपूतों के मद्दे लड़ा गया था यह question दुबारा repeat हो गया इसलिए बोलते हैं हम वीडियो का आप next question करक रेखा किस राज्य से होकर गुजरती है आठ राज्यों गुजरात राजिस्तान वद्द्देश चतिस गड़ जार कर्ण पस्षिम बंगल तिरपूरा बिजोरम यह आपको पूछ गया इंपोर्टेंट मार कर ले हम आपको इसी वीडियो में हर एक question को with proof कराते आपको हम आपको हर एक question with facts कराते हैं तो हम आपसे इसी वीडियो में हर एक question discuss करते हैं करेंगे जो भी आपका question हो आप हमसे discuss जरू करें comment box में एससी MTS exam में यहां से मतलब आने वाली next shift में इसी वीडियो से तीन या चार question जरू पूछ जाएंगे अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है exam for you चैनल को तो पलपल के update पाने के लिए exam for you चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए next देख लेते क्या बन रहें कनाड़ा के सविदान से भारत सविदान में क्या लिया गया है यह लिया गया आपका अवसिष्ट अधिकार का विचार कनाड़ा के सविदान से लिया गया है ओ सोरी यू एस ए ओ पर पुरूस एकर विजयता दो हजार बाइस का खिताब किसने जीता है इस्पेन कालोरस अलकराज ये काफि इम्पोटेंट है आप पूछा गया आपका शो मंडल की दरातल से हो चाहे कितनी है ये 14 किलो मिटर Microsoft 365 Windows को बंद करने का shortcut की क्या है ये आपका control पलस F4 शेवाल किस राज्य से सम्बंदित है ये मोनेरा ये आपका बाइलोजी से सम्बंदित पूछा गया राश्टपती सासन किस अनुशेद के तहत लगाया जाता है ये आपका अनुशेद 356 और 365 शेर एब्यार किसे कहते है राम लखान सिंग यादाव को तो दोस्तों ये थे आपके SSC MTS 13 मई 2013 की फर्स सिफ्ट का अनलाइसीज जितरे भी हमारे पास बच्चों ने कोश्चन सेंड के हैं हमने आपके लिए अनलाइसीज लाए हैं तक अगर आपको वीडियो अच्छी लग आप लाइक करे, लाइक करे, शेर करे और एक्जाम फोर यू चैनल को सबस्क्राइब जरू करें कमेंट करकर ये भी बताए आपके कितने कोशन साही हैं और कितने मार्क्ष बन रहे हैं तब वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद मिलते हैं नए वीडियो के साथ अब तक के लिए बाई बाई टेक केर